इन दी आइसोसेल स्ट्रेंगल ABC, mod of AB is कस्टो, mod of BC is कस्टो 8 unit and it divides the side AB internally in the ratio of 1 is to 3 and the cosine of the angle between the CE vector and CA vector where mod of CA is 12, ठीक है, यह अपने बस condition given है, ठीक है, मैंने यहां पर figure draw करिए, इसमें AB और BC जो है, वो क्या है, equal side length है, ठीक है, तो AB और BC अगर पन देखे, तो AB is equals to BC, इसकी जो mod value है, यह equal given है, और यह क्या given है, यह eight unit के equal given है, ठीक है, यह eight unit के equal given है, अब basically अपन देखे, अपने को क्या निकालना है, ठीक है, अब अगर मैं cos of A के value देखू हूँ, इसको अपन vector के form से भी देख सकते हैं, या पर direct solution of triangle के form से भी देख सकते हैं, ठीक है, let's say, अगर मैं यहाँ पर A को origin vector resume करूँगा, तो B को B vector resume करते हैं, और C के लिए position vector अपन C लेते हैं, ठीक है, यहाँ सकर अपन देखें, तो mod of B, mod of B क्या होगा, eight, और mod of C क्या होगा, वो 12 हो गया, और यह vector जो होगा, BA vector जो होगा, वो क्या होगा, B minus C vector, और mod of B minus C vector जो होग इसकी value भी eight के equality है, और जो E point के लिए position vector होगा, E point के अगर आपन पोजिशन vector देखें, तो क्या जाएगा, वो जाएगा, B vector by four, ठीक है, E vector का जो position vector होगा, B vector by four, तो यहाँ से अगर मैं C vector देखो, यहाँ पर, तो C vector जो होगा, यह क्या represent करेगा, यह represent करेगा, आपने पस E vector minus C vector, ठीक है, यह जो value होगा, यह क्या जगा, E vector की value का अपने पस, यह क्या बने, B vector by four minus, यह क्या जगा जगा, आपने पस C vector, ठीक है, C के लिए position vector का होगा, C, अब C की length अगर अगर आपन निकाले, मैं यहाँ पे, तो C की length क्या होगा, यह यहाँ पर, C की लिए अगर अगर बाइ 16 प्लस मौट ओफ सी ओल स्क्वार मैंनस में कहा जगा 2 ताइमस ओफ 2 ताइमस ओफ b.c बाइ 4 हो जाएगा ठीक है यह यहां पर इसकी वैल्ली बाइक हो तो तो यह आज़ेगा अपने पास 16 into 4 16 into 4 यहाज़ेगा यहाँ पर 16 से अगर आपन डिवाइट करने तो 4 यह आज़ेगा 148 minus of b.c divided by 2 ठीक है अब अगर मैं b.c की value यहां से find out करता हूं ठीक है तो b.c की value आपन find out करेंगे मैं यहां पर b.c की value find out करता हूं यहां से अगर मैं इस ट्रेंगल में को sign formula apply कर दों तो sign formula apply करूंगा तो यह क्या जाएगा यह unit क्या है 8 unit है और यह unit भी क्या है 8 unit तो basically अगर मैं देखे sign formula apply करेंगे तो यह आज़ेगा a upon sin a is close to b upon sin b is close to c upon sin c यहां पर इसकी value होगी यह अपने पस value होगी और अगर मैं यहां पर cost of a की value देखूं तो cost of a की value देखूं यह क्या जाएगा cost a की value हो जाएगी यह जाएगा 8 square plus 12 square minus of 8 square divided by 2 into 8 into 12 यह यहां पर इसकी value होगी इसको अगर पना simplify करेंगे 8 square 8 square cancel out हो जाएगा और यह जाएगा अपने पास 12 into 12 divided by 2 into 8 into 12 यहां से अपने square जाएगा तो 12 से 12 और अगर अगर पन 2 से cancel करेंगे तो यह आज़ेगा अपने पास 3 by 4 तो cost of a की value क्या हो जाएगी 3 by 4 तो b.c की value अगर अपन निकाले यहां पर b.c तो यह क्या जाएगा mod of b mod of c into में क्या जाएगा अपने पास cost of a b.c की value होगी वो क्या होगी mod of b mod of c cost of a mod of b की value क्या आपने पास 8 और mod of c की value क्या है 12 और cost a की value क्या है 3 by 4 तो इसकी value कर अपन देखे तो यह क्या जाएगा 4 3 जा 12 4 312 4 312 यहां से value क्या आजाएगा 3 into 3 9 into 8 तो यह जाएगा 72 यहां से अगर अपन देखो तो यह जाएगा 72 यहां से अगर में इसकी value देखो यह जाएगा 148 माइनस में क्या आजाए आपने पास 72 by 2 का square root यह value आजेगा आपने पास 148 माइनस में 36 का square root 36 अगर अपने इसकी value देखो तो यह क्या लिखा हुआ है यहां पर 1112 ठीक है इसकी value कर पने देखे तो यह लिखा हुआ है 1112 का square root देखो तो mode of ce पुसिए यह क्या गया इसकी length आपने पास आगई अपने पास आगई आपने पास च्रायंगल आ आगया ति यह बेसिकली जो यह लैंट होगा यह लैंट क्या हो गया six unit को वह वाघर इचे लूए और यह लैंग कि आपने बस के आपने पए आपन साइन ए और यहां सा जाया काणा य एपन साइन ऑल्फा ठीक फास Valentine के नफकर देकरैं सकर में कर बंद करी हैं एक रूट मैं और और साइन एक तए बैलू अगर पने को क्या गिवन है तरी डाउसर कि वेलुट क्सवर तो कॉसच ऊफ ए की वहलू अपने पास त्री बै फॉर गिवन है यहां जान की वेलू अपने लिख सकते हैं यहां पर तो साइने की क्या हो जागी है कि साइनेे की वैल्यू हो जाएगा अपने मास हेपोटनियूज डो 40 होगा है बॉतन इसकी वैल्यू हो जाएगे ठीक है तो मैं इसकी वैल्यू साइने की वैल्यू पूट कर देता हूं तिया जगा रूट सैवन भाइफोर इजिन और वैल्यू तो यहां सब आपन साइन अलफा को निकाल सकते हैं तो साइन अलफा की जो वैल्यू होगी वह क्या हो जाएगी वह जाएगा अपने पास टू इन्टू इन्टू यह वैल्यू हो जाएगा एक यहां पर इसकी वैल्यू को सिंप्लीफा करें यहां पर रूट सेवन इन्टू इसको लिख सकते हैं ठीक है यहां जाएगा यह जैका फोर रूट सेवन इसको लिख सकते हैं ठीक है यह आजाएगा 4 root 7 ठीक है 4 root 7 अपने पास आजाएगा तो root 7 root 7 अपन क्यांस लौट करें तो sin alpha value हो गई 1 by 8 ठीक है तो sin alpha value अगर 1 by 8 आ गई तो आपन cos alpha value निकाल सकते हैं cos alpha value क्या हो जाएगा denominator में 80 आजाएगा और numerator numerator में अपने पास value हो जाएगा 8 square 64 minus 1 तो 63 का root तो यह 9 into 3 तो यह जाएगा 3 root 7 3 root 7 by 8 तो cos alpha value क्या हो जाएगा 3 root 7 by 8 answer अगर पन देखे तो 3 root 7 by 8 तो option c is the right answer obviously जो एक alpha है वो क्या होगा एक q टेंगल होगा जो कि अपने को figure से दिख रहा है तो cos alpha value positive होगी तो option c is the right answer झाल